करेकृष्ण आज मैं आपको बिडियों करा रहा हूं एक हमारे दाइज गुरुमीद कर विजा आगया है बहुत हमारे को दाइज खर रहे हैं इस वीजा के लिए इसने बहुत मेहनत करेंगे तो आज हम भी समझते हैं की गुर्मीद ने क्या मेहनत करी और इसका क्या प्रोफाइल रहा जिसे कि आप लोग भी अपने प्रोफाइल उस हिसाब से प्लान कर सकते हो कि अगर मेरे को कहना दाना है तो मुझे क्या-क्या स्टेप्स करने चाहिए और मेरा प्रोफाइल कैसा होना चाहिए कि अराम से वीजा मेरा आ रहे हों मैं विंटर 23 में जा रहा हूं जैनुरी 2023 के आप जा रहे हों तो गुर्मित आपने अपनी हम प्रफाइब समझते हैं आप आपने अपनी 10 कप करी है 2017 में अब यहां पर समझेगा द्यान से 2017 में अगर 10 करा तो उसके बाद 18 19 20 21 22 पांच साल के बाद का यह इंटेक में जा रहे हैं तो इन जर्नल क्या होता है कि 10 के बाद बच्छा 11 करता है फिर 12 करता है कॉलीज का फरस्ट इयर को सेकेंड इयर कॉलीज का थर्ड इयर तो इस हिसाब से गुर्मीत को मास्टर्स प्रोग्राम के लिए जाना चाहिए क्या गुर्मित आ अपन्डर्ग्रेजविट डिप्लोमा के लिए जा रहे हैं तो अब हमें यह समझना है कि जब दस्वी इनकी 2017 में हो गई और यह 2023 में भी अंडर ग्राजुवेट डिप्लोमा कोर्स में जा रहे हैं तो यह पांच साल में गुरमीत क्या करा है गुरमीत 2017 में हम आपके हर एक साल को समझते हैं यह 2017 में आपने करीट 10 2018 में एक जो मेरा भी कोर्स है जो नाइगरा के दर तो उसी के रिलेटिटिटी मैं ने पहले डिप्लोमा किया था उस ताइंट के दर वह एक साल का एक प्रोग्रम था वह मेरा कर लिया हुआ है वैसे मैं आप अगे बढ़ेंगे तो रिलेवेंची हमने सिर्फ कोर्स से ही नहीं लिये कुछ और चीजसे भी रिलेवेंची लिये वह क्या लिया है लेट्स अंदस्टाइंट तो 2017 में तेंट करी 2018 में आपने अपना डिप्लोमा कर लिया होटल मैंजमेंट कर दो हजार उननिस में आपने मैंने 11th किया मेरी नाइस 2020 में क्या करा मैं तो हमारे 17,18,19,20 कवर हो गए अब 21 और 22 दो सल अभी भी रहते हैं तो 21 के अंदर आपने क्या करा मैं अपने 12 के बाद मैं एक पार्टम जॉब कर रहा था इंदेली वेरी नाइस जिसे मैंने बताया कि हम लोगों ने जो कोर्स चूज करा वो कोर्स सरफ डिप्लोमा ही नहीं जो ये एक साल की जॉब करें इन्होंने 2021 के अंदर उस जॉब के अंदर भी हमने इनका एक्सपीरियंस में शो करा एक्सपीरियंस क्या था से होटल लाइन का ही आपने पढ़ाई करी हुई है होटल लाइन का ही आपका एक्सपीरियंस है और होटल लाइन का ही आप पढ़ने जा रहे हो तो वह रेलिवेंट सी बहुत क्लेर हो जाती है क्योंकि कनाड़ा में बहुत लोगों के रिफ्यूजर्स इस वजह से अक्सर आते हैं कि आपकी प्रीवियस एजूकेशन या प्रीवियस एक्सपीरियंस आपकी आने वाली एजूकेशन के साथ मैच हो रही है कि नहीं हो तो यहां पर गुरमीत के बाद एक साल का डिप्लोमा भी होटल मैंजमेंट में रहा 11 12 के बाद इसका अगें एक साल का एक्सपीरियंस भी उसी से इंडर्स्ट्री में से फिल्ड में रहा तो दो पर फुरम मेром उल्ट मेरें अछार तो आपने आपने इल्स्काना स्यु दिए सवाय है रिच्ली में आपका साल मरे में सक्टियर किया धख़। एश्चली मेरे सिणद्ट में से प्रस्ट्री मेरे लोड़ अई। ऐसमें इक पॉर्ज्पीरियंस में तुमार्ट में इसके क्या गलाब ने उसके बाद जहां पर मैं पहले से स्टड़ी कर दा था था तो उस ताम पर वो जो में को इंस्टिटूट थोड़ा सूट नहीं लगा जहां ट्रेनर वगारा को सच्छे नहीं थे फिर में एक फ्रेंड ने बीमार्स से ही बीमार्स करियों कंसल्टेंट से ही इस सब्सक्वाइब को रहा तो इससप्स करेवाइबुति ऐस थी में सी अर्च्वाइब को वंदनाम का कारा है तो आप इस second attempt में और first attempt में score में क्या difference रहा? मेरा first attempt में 5.5 reading में रह गए तो second में मेरा वो clear हुआ सबसे पैदे और उसके साथ ही मेरा listening के अंदर में को 7.5 bands में ले और overall कितने हैं आपके? overall मेरे 6.5 bands रहें very nice so I would like to thanks to Vanna man जो हमारी martial trainer है Vanna man उन्होंने इसका reading भी clear करवाया listening में 7.5 पर और overall 6.5 so it's a very very good score also लेकिन definitely yes बच्चे ने पूरी-पूरी महनद करिया इसके ऊपर okay उसके बाद फिर हमने आपका कहना का process शुरू करा उसका अपनी journey होता हूँ कैसा आपका हमार साथ experience मेरा बीकुल पहली बात से starting से क्लिर कट रहा मेरी को जैसे मेरा वाइल क्लिर होएетр एकि उसके बात ही मैंने आप से ही अमार से झाल्स प्रफच्ट किया तो में व्हीना को अपने वही मिनिस दिल और कि रेम बज़ा से ही मुझे स्टेडी विजा मिल पाया मैं अपने आइल्स भी क्लियर गिया और मुझे विजा इसी चीज मिल अपना वीजा दिखाना है अपना वीजा दिखाना है कि इस समय पर काफी रिफ्यूजर आ रहे थे तो ऐसा कोई आपको फिर आया बीच में सब्सक्राइब के एकशली प्रिंड साथ ही थे इस नों ने फ्रेंड यह प्लान किया था एक साथ जाने का बट वो लोग थोड़ा पंजाब साइट तो उनने अपना एजन्ट चूज किया था और कॉलेज हमारा सीम ही ता तो एकशल में होगा कि उन्होंने मेरे से थोड़ा पहले पहले मैं एक लोगता लगी था कि मैं वीमार्स के चूज किया तो मेरा वीजा आज मिजे मिल गया मेरे फ्रेंट से में को पता लगा कि उनका रिफ्यूसल आ रहे कहीं थोड़ा सा डर लग रहा था कि कहीं मेरे साथ ऐसा ना आजाए बट आप पूरी टीम थे मेरे परेंस भी थे कॉंपिटेंट थी वह हैं कि हमारे वीजा पसंड आएगा तो फिर मैं थोड़ा से निश्चिन अजया व मैरे उस रिफ्यूस आगे सेंट को अल्सो लेकिन हमने गुर्मीत को हर वर बोला गुर्मीत हमारी फैलिंग हमारी फैलिंग हमारा सिस्टम बिलकुल एक्ट्रीम विजा आएगे आएकर आप विश्वास रखो अप्ट आप तो को अप्ट अपना अपने और रहा ए तो आप में से जो जो लोग Canada student visa या हम लोग almost 30 plus countries को तो आप में से कोई भी अगर स्टूडेंट वीजा या आई सी प्रप्रेशन करना चाहते हैं तो हमारे ओफेसे जाएं नीचे दिए गए नंबर के ओपर करें हमारी टीम हर एक चीज में transparently आपके साथ काम गरेगी आपके वीजा के प्रोसेस को लेकर नीचे नंबर दे गए हैं आप कॉल कर सकते हैं बात कर सकते हैं मैं अमन शुकला I am the CEO of the company thank you so much Hare Krishna